हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखेंगे advantage of detergent over soap, मतलब डिटर्जेंट का क्या एडवांटेज है सोप के ऊपर। ऑलराइट, इसके बारे में हम देखेंगे। ये क्लास टेंथ का टॉपिक है, कार्बोनेट्स कंपाउंड में जो टॉपिक है, esterification के बाद saponification, सोप का formation है और फिर बाद में है डिटर्जेंट है। ऑलराइट, उसके बारे में हम देखेंगे। क्लींजिंग एक्शन को यहाँ पर देखेंगे, साथ ही साथ हार्ड वाटर क्या होता है, सॉफ्ट वाटर क्या होता है, स्कम क्या होता है, लेथर क्या होता है, इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। कपड़ा किस में बेहतर से साफ होगा, उन चीज़ों को भी देखेंगे। देखिए, तो detergents का एडवांटेज देखने से पहले हमको पहले हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर समझना पड़ेगा, ये क्या होता है। हार्ड वाटर क्या होता है, देखिए, water which doesn't give lather with soap is called hard water. वैसा पानी जो आ, साबुन के साथ लेथर ना दे दोस्तों, लेथर मतलब होता है झाग। आप साबुन जब भी लगाते हैं ना, सोप जब भी क्लॉथ पे रब करते होंगे तो देखिएगा झाग निकलता है। कारण क्या है कि आपका जो पानी आसपास का है वो क्या है, तो सॉफ्ट वाटर है। तो जो पानी सॉफ्ट होगा तो आसानी से साबुन जो है झाग देगा, लेकिन हार्ड वाटर के केस में साबुन झाग नहीं देता है। उसी को, वैसे पानी को हम हार्ड वाटर कहेंगे। हाँ, झाग देगा, बहुत ज़्यादा साबुन का रब कीजिएगा तब जाके झाग देगा। और तो जहाँ बहुत ज़्यादा साबुन की कंजम्पशन हो रही है, इसका मतलब समझ जाइए कि उस पानी में कहीं ना कहीं हार्डनेस आ गया है, कुछ ना कुछ वहाँ पर सॉल्ट एक्स्ट्रा है जो आपके साबुन के साथ रिएक्शन कर रहा है और आपका साबुन ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है। सॉफ्ट वाटर वैसा पानी, water which gives lather with soap is called soft water. वैसा पानी जो सोप के साथ लेथर दे उसको हम क्या कहेंगे, सॉफ्ट वाटर कहेंगे। देखिए, soap does not work well with hard water because hard water contains dissolved salt of calcium and magnesium. जो साबुन होता है हमारा ना, अच्छे से काम नहीं कर पाता है हार्ड वाटर में। पानी अगर हार्ड हो तो उसमें बेहतरीन काम नहीं कर पाता है सोप। क्यों? क्योंकि जो हार्ड वाटर के अंदर क्या होता है तो डिजॉल्व साल्ट और कैल्शियम मैग्नीशियम, जो कैल्शियम और मैग्नीशियम का कुछ ना कुछ डिजॉल्व साल्ट होता है। अगर देखिए कैल्शियम मैग्नीशियम का अगर बाइकार्बोनेट होगा, मान लेते हैं कैल्शियम बाइकार्बोनेट हो सकता है, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट हो सकता है, तो उससे पानी हमारा क्या होगा, टेम्परेरी हार्डनेस। उस पानी को हम कहेंगे टेम्परेरी हार्डनेस आ गया उस पानी के अंदर। मतलब टेम्परेरी हार्डनेस को हम हटा सकते हैं, कुछ समय के लिए होगा, उसको हम जैसे ही पानी को बॉयल कर देंगे ना तो वो सारा हार्डनेस निकल जाएगा। इसी को हम कहते हैं टेम्परेरी हार्डनेस। तो bicarbonate causes temporary hardness, all right. और अगर कैल्शियम मैग्नीशियम का या तो क्लोराइड हो या सल्फेट हो, मान लेते हैं कैल्शियम क्लोराइड हो सकता है, सी ए सी एल टू हो सकता है, कैल्शियम का सल्फेट हो सकता है, सी एस ओ फोर हो गया, और या मैग्नीशियम का क्लोराइड हो गया, मैग्नीशियम का सल्फेट हो गया उस पानी के अंदर, तो वो हमारा परमानेंट हार्डनेस हो जाएगा, वो पानी हमारा परमानेंट हार्ड हो गया। परमानेंट हार्डनेस को हटाने के लिए कई सारे केमिकल मेथड का यूज़ किया जाता है। इसके बारे में आप एलेवेंथ में ट्वेल्थ में टॉपिक पढ़िएगा, how to remove hardness of water, उसमें कई सारे केमिकल मेथड है, क्लार्क मेथड है, आयन एक्सचेंज मेथड है, तो इस पर हम अभी बात नहीं करेंगे।
देखिए, soap with hard water does not produce lather but produce scum. अगर हार्ड वाटर है, हार्ड वाटर है मतलब कहीं ना कहीं पानी के अंदर कैल्शियम या मैग्नीशियम का सॉल्ट हो सकता है, या तो वो बाइकार्बोनेट हो सकता है या क्लोराइड हो सकता है या सल्फेट हो सकता है। तो अगर वहाँ पर हार्ड वाटर में अगर हम सोप को रब करते हैं तो वहाँ लेथर नहीं मिलेगा, जबकि हमको स्कम मिलता है। स्कम क्या होता है? तो वाइट कर्ड लाइक सब्सटेंस है। स्कम क्या दोस्तों? वाइट कर्ड लाइक सब्सटेंस होता है, एकदम एकदम पीपीटी के रूप में बाहर आएगा, आपको कुछ ना कुछ बनते हुए बाहर आएगा, इसी को हम स्कम कहते हैं। होता क्या है ना, ये है हमारा सोडियम स्टेरेट। सोडियम स्टेरेट का formula C seventeen S thirty five C double N A. Sodium stearate हमारा सोप होता है। Sodium stearate is our soap. मान लीजिए हमारा सोप है और सोप को हम क्या कर रहे हैं, पानी के मतलब कपड़ा पर रगड़ रहे हैं, और कपड़ा में पानी में रगड़ रहे हैं दोस्तों, पानी जो कपड़ा है ऑब्वियसली बात है पानी तो होगा ही वहाँ पर, तो पानी के अंदर क्या है तो कैल्शियम क्लोराइड है। अगर पानी हमारा हार्ड है ना तो उसके अंदर कैल्शियम क्लोराइड हो सकता है, मैग्नीशियम क्लोराइड हो सकता है, कैल्शियम का बाइकार्बोनेट हो सकता है या कैल्शियम मैग्नीशियम का सल्फेट हो सकता है। हम मान लेते हैं कैल्शियम क्लोराइड है, मतलब हार्ड वाटर है हमारा, तो वहाँ कहीं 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 कैल्शियम का क्लोराइड है। तो ये जो हमारा सोडियम स्टेरेट है, सोप है, इस कैल्शियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन कर लेता है। कैसे? ये जो Na plus है ना दोस्तों, ये एन है, Na plus यहाँ से निकल जाता है और यहाँ से क्या होगा, ये हमारा आयन एक्सचेंज होता है, कैल्शियम प्लस टू यहाँ पर, तो ये कैल्शियम आके इस सोडियम स्टेरेट के साथ रिएक्शन कर लेता है और बना लेता है कैल्शियम स्टेरेट। देखिए कैल्शियम स्टेरेट, यहाँ कैल्शियम आके जुड़ गया, जहाँ सोडियम था वहाँ कैल्शियम जुड़ गया, और टू तो हम यहाँ पर बैलेंस करने के लिए लगाए हुए हैं। ऑलराइट, कैल्शियम का बैलेंस ही टू है तो इसलिए यहाँ पर टू लगाया हुआ है। और ये एन एच एन ए जो है ये एन ए सी एल के साथ जाके बॉन्ड बना लेता है, एन ए सी एल बना लेता है, साल्ट बना लेता है। और ये जो हमारा कैल्शियम स्टेरेट बना, ये इसी को कहते हैं स्कम। यही हमारा स्कम जो पीपीटी होता है, पीपीटी ग्रुप में बाहर आ जाता है। जो पीपीटी क्या है हमारा scum, white curd like substance होता है, दही के जैसे हल्का हल्का सब्सटेंस होगा, वही हमारा स्कम है। तो जितना भी आप साबुन रब कीजिएगा और उस पानी के अंदर जितना भी सॉल्ट होगा, तो साबुन आपका सॉल्ट के साथ रिएक्शन करके यही स्कम बनाते रहता है। जब तक कि पूरा सॉल्ट खत्म नहीं हो जाए तब तक आपका साबुन जो है वहाँ पर कंज्यूम होते जाएगा, आपका कपड़ा सही से साफ नहीं होगा। ऑलराइट दोस्तों, इसलिए जो है सोप के केस में जब हम कपड़े पर साबुन रब करते हैं तो हमारा साबुन ज़्यादा कंज्यूम होता है अगर पानी हार्ड है तो, और कपड़ा भी अच्छे से साफ नहीं हो पाता है। देखिए, soap does not produce lather till all chlorides and sulphate of calcium magnesium react to form scum. Soap तब तक आपको लेथर नहीं देगा, झाग नहीं देगा, जब तक कि सारा का सारा क्लोराइड या उसके अंदर जो भी सल्फेट है, हार्डनेस जिसके भी कारण है, वो पूरा रिएक्ट करके सोप के साथ स्कम ना बना ले। जैसे ही पूरा का उसका सॉल्ट खत्म हो गया, उसके बाद जब आप एक्स्ट्रा आप साबुन लगाइए तब जाकर वो कपड़ा को आप साफ करेगा। क्योंकि आप जानते हैं सोप का स्ट्रक्चर आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का सोप का स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पर ये क्या हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है हमारा, हाइड्रोफिलिक आयनिक पार्ट होता है, हाइड्रोफिलिक वाटर लवर होता है ये, ऑलराइट। और ये क्या होता है हमारा हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है, वाटर हीटर होता है। तो ये पार्ट जाके हमारा जो है कपड़े में जो डर्ट हो गया, ग्रीज हो गया, जो हमारा गंदगी होता है उसके साथ ये जाके चिपक जाता है, उसके साथ उसमें सॉल्युबल हो जाता है। और ये पार्ट हमारा हाइड्रोफिलिक पार्ट जो ऊपर वाला हेड है, ये हमारा किस में जाके डिजोल्व हो जाता है तो पानी के अंदर। और इस प्रकार से जैसे हम इसको एजिटेट करते हैं, मतलब कपड़े को रब करते हैं, तो ये जो है डर्ट को खींच लेता है। जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है, ये नॉन आयनिक पार्ट है, ये क्या करता है, डर्ट को खींच लेता है और गंदगी हमारे कपड़ों से निकल जाता है।
जबकि detergents work well with hard water and also form lather. Detergent इस प्रकार का रिएक्शन शो नहीं कर सकता है दोस्तों, डिटर्जेंट जो है इस प्रकार का रिएक्शन नहीं शो करता है। इसलिए डिटर्जेंट के केस में क्या है कि आपका स्कम नहीं बनेगा, स्कम नहीं बनेगा तो जो भी आप, अ, डिटर्जेंट यूज़ कीजिएगा सारा का सारा डिटर्जेंट आपको डर्ट के निकालने में चला जाएगा और आपका कपड़ा आसानी से साफ हो जाएगा। तो इसलिए यही एडवांटेज है डिटर्जेंट का सोप के ऊपर कि सोप जो है हार्ड वाटर के साथ रिएक्शन करके स्कम बना लेता है, जबकि डिटर्जेंट हार्ड वाटर के साथ रिएक्शन करके स्कम नहीं बनाता है। इसलिए soap work well with hard water और सॉफ्ट वाटर। पानी अगर हार्ड हो या सॉफ्ट हो, सोप बहुत, सॉरी डिटर्जेंट बेहतर काम करता है, चाहे पानी हार्ड हो या सॉफ्ट हो, वो किसी प्रकार का स्कम वगैरह नहीं बनाता है। ओके, क्योंकि उसमें क्या है, soap is the hydro, soap जो होता है हमारा लॉन्ग चेन ऑफ, आ, किसका, सल्फोनिक एसिड का होता है, जबकि ये हमारा सोडियम पोटेशियम का लॉन्ग चेन होता है, सोप होता है हमारा। तो ये डिटर्जेंट का एडवांटेज है कि वो हार्ड वाटर में भी बेहतर काम करता है। अब देखिए एडवांटेज ऑफ सोप और डिटर्जेंट, लेकिन फिर भी सोप का भी कुछ ना कुछ डिटर्जेंट, डिटर्जेंट के ऊपर एडवांटेज हो सकता है। तो क्या होगा कि सोप हमारा होता है हंड्रेड परसेंट बायोडिग्रेडेबल दोस्तों। सोप जो है हंड्रेड परसेंट बायोडिग्रेडेबल है, जबकि डिटर्जेंट हंड्रेड परसेंट बायोडिग्रेडेबल नहीं होता है। सोप के अंदर, डिटर्जेंट के अंदर सल्फोनिक एसिड होता है और लॉन्ग चेन होता है, लॉन्ग में भी ब्रांच चेन होता है। तो ब्रांच चेन होने के कारण जो है डिटर्जेंट बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो डिटर्जेंट को आसानी से डिकम्पोज नहीं कर पाता है। बहुत लंबा लंबा चेन होता है उसमें, तो बैक्टीरिया को बहुत लंबा समय लग जाता है उसको डिकम्पोज करने के लिए। तो तब तक उसका जो है मॉलिक्यूल पानी के अंदर एज it is पड़ा रहता है और हमारे पानी को पॉल्यूट करता है, वाटर पोल्यूशन कॉज करता है डिटर्जेंट, एक्सेस डिटर्जेंट। इसलिए, अ, सोप जो है इस कारण से, इस कारण से, अ, जो है सोप का एडवांटेज हमारा डिटर्जेंट के ऊपर। Detergents are branch chain hydrocarbon of sulphonic acid. Detergent क्या है तो हमारा branch chain hydrocarbon of sulphonic acid, और जबकि सोप क्या होता है branch chain hydro long chain hydrocarbon of sodium and potassium. Bacteria takes longer time to decompose and their molecule stay in water for a longer period of time and this causes water pollution. Bacteria को बहुत ज़्यादा समय लग जाता है इसको डिकम्पोज करने में, आ, डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल को डिकम्पोज करने में, क्योंकि उसमें ब्रांच चेन होता है और जिस कारण से ये हमको वाटर पोल्यूशन कॉज करता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो यही एडवांटेज है डिटर्जेंट सोप का डिटर्जेंट के ऊपर। थोड़ा सोप और डिटर्जेंट के बारे में और जान लेते हैं। soaps क्या है तो soaps are sodium और potassium salt of long chain of carboxylic acid, लगभग बारह से अठारह carbon होता है। अभी हम देखें सोडियम स्टेरेट का C seventeen S thirty five C double N A होता है, सत्रह carbon था, तो बारह से अठारह carbon का लॉन्ग चेन हो सकता है हमारा सोप, जिसमें या तो सोडियम हो या पोटेशियम हो। जनरल फॉर्मूला सोप, सोप का देखिए R C double N A, R हमारा क्या है तो ये अल्काइल ग्रुप हो सकता है, सी सेवेंटीन जैसे था, और सी डबल एन ए हमारा क्या है तो कार्बोक्सिलेट आयन है। डिटर्जेंट क्या होता है तो इसको कहते हैं सोपलेस सोप, मतलब क्लींजिंग एक्शन तो इसका सोप के जैसा ही है, लेकिन इसका केमिस्ट्री थोड़ा डिफरेंट है। Detergent are sodium salt of long chain of sulphonic acid, ये सोडियम सॉल्ट ही होता है लेकिन long chain of sulphonic acid होता है। Its cleansing action is similar to soap but its chemistry और structure is different from soap. Cleansing action वैसे ही सेम, अ, सोप के जैसे ही है, लेकिन केमिस्ट्री इसका मतलब स्ट्रक्चर वगैरह थोड़ा डिफरेंट होता है। देखिए डिटर्जेंट का जो जनरल फॉर्मूला हमारा आर एस डबल ओ ये एन ए होता है, ठीक है। सल्फोनेट आयन होता है यहाँ पर दोस्तों। आर तो हमारा वही अल्काइल ग्रुप है और ये यहाँ पर सल्फोनेट आयन था, वहाँ कार्बोक्सिलेट आयन था, यहाँ सल्फोनेट आयन था, इसलिए इसका केमिस्ट्री डिफरेंट होता है, लेकिन क्लींजिंग एक्शन सिमिलर ही होता है कि डिटर्जेंट में भी उस प्रकार का मॉलिक्यूल होता है दोस्तों, इस प्रकार का मॉलिक्यूल होता है। ये क्या करेगा, हमारा हाइड्रोफिलिक एंड होता है, ये हाइड्रोफोबिक एंड होता है, ये जाके हमारा डर्ट या ग्रीस से जाके चिपकेगा और ये पानी के साथ चिपकेगा, जैसे हम एजिटेट करेंगे तो ये जो है डर्ट को लेके बाहर आ जाएगा। ऑल राइट, ध्यान रखिएगा। तो ये advantage of soap over detergent और advantage of detergent over soap हमने इसको अच्छे से समझ लिया है। इसको टॉपिक को अच्छे से ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनने की प्रबल संभावना है। इन टेक्स्ट क्वेश्चन भी दिया हुआ है कि Ncert में आप इन टेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिल जाएगा कि would you able to check if water is hard by using a detergent. पानी हार्ड है या सॉफ्ट है, क्या डिटर्जेंट से पता लगा सकते हैं? बिल्कुल नहीं बता सकते हैं, क्योंकि डिटर्जेंट जो है सॉफ्ट वाटर हो या हार्ड वाटर हो दोनों में बेहतर काम करता है। डिटर्जेंट स्कम वगैरह नहीं बनाता, इसलिए हम डिटर्जेंट के साथ हार्डनेस ऑफ वाटर चेक नहीं कर सकते हैं। हाँ, सोप के साथ हार्डनेस ऑफ वाटर को चेक कर सकते हैं। सोप अगर स्कम बनाया इसका मतलब पानी हार्ड है, और सोप अगर स्कम नहीं बनाया मतलब पानी सॉफ्ट है। डिटर्जेंट स्कम बनाता ही नहीं है, तो डिटर्जेंट से आप चेक नहीं कर सकते कि पानी हार्ड है या सॉफ्ट है। ऑल राइट, तो ये क्वेश्चन था आपका Ncert में। सेकंड क्वेश्चन भी आप आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं। कोई क्वेरी हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।